नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी ठीक ठाक होंगे और आपकी फसलें भी बहुत ही अच्छी होंगी। तो किसान भाइयों, फसल की बिजाई के बाद अब सिंचाई का टाइम आ गया है, तो इस समय अपने को क्या कुछ करना चाहिए, किन चीज़ों की आवश्यकता है, किन nutrients की आवश्यकता है, तो उसी को लेकर ये मैंने वीडियो बनाया है। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना, बने रहना वीडियो के अंत तक, बिल्कुल स्किप मत करना। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। आप देख रहे हो Farming News Channel, मेरा नाम है खुशविंदर सिंह। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, जैसे कि आपको पता है कि पहली सिंचाई का टाइम आ चुका है, तो आपको क्या nutrient वगैरह की ज़रूरत है, क्या कुछ फसल को चाहिए, क्या कुछ ज़मीन में डालना है, तो आज उसी के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो मैं आज बात कर रहा हूँ Micro Raja के बारे में, जो कि nutrient से भरपूर है। सभी पोषक तत्व हैं उसमें, सभी सूक्ष्म तत्व हैं उसमें, जो भी पौधों को ज़रूरत है, पौधे के उगाव से लेकर पौधे की कटाई तक का जो भी सफ़र है वो सारा Micro Raja पूरा करता है। तो बात करते हैं अब इसके जो तत्व हैं, क्या इसकी खासियत है, वो क्या-क्या अपने लिए काम करते हैं। तो फ्रेंड्स, Micro Raja जो है इसमें फास्फोरस, नाइट्रोजन, पोटाश और भी बहुत से तत्व हैं जो कि पौधे के उगाव से लेकर लास्ट तक काम करते हैं। तो सबसे महत्वपूर्ण जो इसकी भूमिका है, ये भूमि की उपजाऊ शक्ति को बढ़ाता है। जैसे कि अपने ज़्यादा रासायनिक पदार्थ गेरते हैं, छिड़काव करते हैं, यूरिया, डीएपी वगैरह जो भी डालते हैं, जो उससे दुष्प्रभाव निकलते हैं, जो उनका बुरा असर होता है, उन पर भी ये बहुत कंट्रोल करता है। मिट्टी की उर्वरा शक्ति को बढ़ाता है ये, और मिट्टी के कटाव को भी बहुत कम करता है। मिट्टू, मिट्टी को उपजाऊ बनाकर जल कटाव की समस्या भी बहुत कम आती है। और ये जड़ों में बहुत विकास करता है, तभी तो पौधा पूरा विकास करता है। जड़ों से ही मेन सारी भूमिका होती है पौधे की। तो इस प्रकार ये शुरू से काम करता हुआ लास्ट तक अपने को उत्पादन में बहुत सहायता करता है। तो इसकी आप जो सब्जी वर्गीय फसल में है उसमें भी उपयोग कर सकते हो, किसी भी फसल में, हर प्रकार के पौधे में ये पूरा सहयोग करता है।
तो सब्जी वर्गीय देखें तो जो अपने पौधे तैयार करते हैं, नर्सरी तैयार करते हैं, जैसे गोभी हो गया, टमाटर हो गया, हरी मिर्च हो गया, बैंगन हो गया, इन सभी में भी, पौध में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे आप नर्सरी तैयार कर रहे हो तो दो से तीन एम एल प्रति लीटर पानी में आप इसे घोल बनाकर उसकी जड़ों को, पौध की जो जड़ें होती हैं उनको दो तीन घंटे डुबो कर रख सकते हो। ज़मीन में भी डाल सकते हो। दो के जी जो इसका पाउडर फॉर्म आता है, दानेदार होता जो दो के जी पर एकड़ के हिसाब से आप इसे ज़मीन में भी डाल सकते हो। तो आप पहली सिंचाई में तो आप इसे गेहूँ, जौ और किसी भी प्रकार की फसल में आप इसे दो के जी पर एकड़ के हिसाब से यूरिया में आप इसका छिड़काव कर सकते हो। तो ये आपकी फसल को शुरुआत से ही बहुत ही मजबूत ढांचा दे देता है, जिससे कि आपको उत्पादन ज़्यादा से ज़्यादा लेने में बहुत मदद मिलती है। और सबसे जो महत्वपूर्ण बात है इसकी, ये सूखा जो होता है, अपने फसल में सूखे की प्रॉब्लम आ जाती है, उसको भी बहुत कंट्रोल करता है। ये लवणीय पदार्थ होते हैं जो मिट्टी में लवण बन जाते हैं या सूखे की प्रॉब्लम आ जाती है, पौधे बड़े होकर सूखने लगते हैं, उनमें भी बहुत ये सहायक होता है। ये सूखे वाली समस्या से भी बहुत अपने को छुटकारा दिलाता है। तो इस प्रकार इसमें छोटे-छोटे बहुत ही फ़ायदे हैं जो अपने को एक ही ये डाइट मान लीजिए या एक ही प्रोडक्ट से अपने को पूरे फसल के चक्र में मिल जाते हैं। जो और बात करें तो फसल के चक्र को भी ये सही टाइम पर लाता है। पौधे पूरा विकास करके सही समय पर कटाई के पूरे दिनों तक तैयार हो जाते हैं। अगर अपने ये नहीं डालते तो फसल है जो लंबी अवधि तक चलती है, बीस से बाईस दिन ज़्यादा ले जाती है, उत्पादन कम हो जाता है। तो इस प्रकार इसके और भी फ़ायदे हैं, जैसे ये ज़मीन में नमी बहुत बरकरार रखता है, ज़मीन को जल्दी सूखने नहीं देता। फास्फोरस अधिक होने के कारण ये मिट्टी में हरा हरा सा एक कवच बना देता है, नमी की कवच बना देता है, जिससे पौधे को ज़्यादा देर तक नमी रहती है, वो ज़्यादा विकास करता है। तो इस प्रकार ये थे इसके बहुत से फ़ायदे और सभी फसलों में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। वो तो जो इसकी लिक्विड में डोज है, दो से एम तीन एम एल प्रति लीटर में घोल बनाकर कर सकते हो। अगर पाउडर फॉर्म या दानेदार में देखा जाए तो दो के जी पर एकड़ के हिसाब से आप इसका छिड़काव कर सकते हो। तो ये थे इस इस Microraja के सारे फ़ायदे और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगेगा। और भी इसी प्रकार की जानकारी लेने के लिए कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट कर सकते हो। और अगर पहली बार मेरे इस चैनल पर आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको बहुत ही इसी प्रकार की जानकारी वाली वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye friends.